हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे DELED 3rd Semester का सामाजिक अध्ययन विषय और ये है आपका Pawan Series। दोस्तों, Pawan Series में हम लोगों ने बहुविकल्पीय पार्ट 1 देखा था, आज हम देखेंगे पार्ट 2, तो जिसमें हम लोगों ने देखा था क्वेश्चन 50 तक, तो 50 क्वेश्चन आपने सॉल्व किए थे। अब हम देखेंगे क्वेश्चन 51 से 101 तक। तो इसमें देखिए 51 है, सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली, कानपुर, इलाहाबाद, मुंबई। दोस्तों देखिए सर्वोच्च न्यायालय यानी कि उच्चतम न्यायालय की बात हो रही है, तो ये आपका नई दिल्ली में स्थित है। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 52, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति। दोस्तों उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की जो नियुक्ति करता है वो करता है राष्ट्रपति। और स्कोर अपना देखते चलिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि आपका कितना स्कोर हुआ है। क्वेश्चन नंबर 53 देखते हैं, पृथ्वी के कितने भाग में जल है? एक चौथाई, तीन चौथाई, आधे भाग में, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें से बा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53 देखिए, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ, कितनी भाषाओं का उल्लेख है? दोस्तों देखिए 16, 18, 22 और 21। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर आपका हो जाएगा 22। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 55 है। यहाँ पे भारत के संसद से आशय है लोकसभा, लोक, यहाँ पे ऑप्शन है लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा एवं राज्यसभा। दोस्तों देखिए मैंने आपको कई बार बताया है कि भारत के संसद की अगर बात होगी तो उसमें राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति भी शामिल होगा। मैंने आपको उदाहरण देके भी बताया था कि कोई बिल जो पास होता है वो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद ही पास होता है। तो इसलिए आपको ये चीज़ इस तरह से याद रखना है कि जो संसद बनी वो तीनों को मिला के बनी। क्वेश्चन 56 देखेंगे यहाँ पे, महाभियोग द्वारा किसे हटाया जा सकता है? राज्यपाल को, मुख्यमंत्री को, राष्ट्रपति को, सभी को। तो महाभियोग के द्वारा राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 57 है, संघ सूची में कितने विषय हैं? संतानवे, निन्यानवे और इकसठ और सैंतालीस। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये संघ सूची में 97, ये मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है क्योंकि आई थिंक 100 है, क्योंकि मैंने इसमें जो बुक में जो दिया रहता है ना वो अपडेट नहीं करते हैं। तो एक बार आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। मैंने जो डिटेल क्लास पढ़ाई है उसमें मैंने क्लियर करके आपको पूरा सही से लिखा है कौन कौन से सूची में कितने कितने विषय हैं, उससे आप एक बार क्लियर कर लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए 58 है, समवर्ती सूची में कितने विषय शामिल हैं? तो समवर्ती सूची में देखिए यहाँ पर समवर्ती सूची में इकसठ, निन्यानवे, एक सौ बीस, बावन। तो दोस्तों यहाँ पर भी देखिए मैंने तीनों सूचियों को ढंग से पढ़ाया और उसमें कौन से सूची में कितने विषय आते हैं उसको भी लिखा है, तो वो एक बार आप जरूर क्लियर कर लीजिएगा। शिक्षा को किस सूची में शामिल किया गया? संघ सूची में, राज्य सूची में, समवर्ती सूची में, उपरोक्त सभी में। तो दोस्तों शिक्षा को शामिल किया गया समवर्ती सूची में, क्योंकि दोस्तों देखिए आपके एग्जाम में बिल्कुल एक दिन है, तो आप एक बार चाहे आप नेट से सर्च कर लीजिएगा, चाहे आप मेरे नोट्स से ही देख लीजिएगा, लेकिन क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे अभी कंफर्म में क्लियर नहीं है तो मैं नहीं बताऊंगी, इसलिए आप खुद देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखिए, भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण कब हुए थे? सात सौ बारह, सात सौ बत्तीस, सात सौ दस, सात और सात सौ छियासी। तो यहाँ पर सात सौ बारह, यहाँ पे बारह ईस्वी में मुस्लिम आक्रमण हुआ था। अब क्वेश्चन में सिक्सटी वन देखिए, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल को वास्तुकला की दृष्टि से स्वर्ण काल कहा जाता है? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, बाबर। तो यहाँ पर हो जाएगा जहांगीर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखिए, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्थापित की थी? लाहौर, आगरा, कराची, देवगिरी, दौलताबाद। तो दोस्तों देवगिरी दौलताबाद स्थापित की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो दोस्तों ये इसकी सबसे बड़ी भूल थी, जिस राजधानी परिवर्तन की वजह से इसके बहुत सारे धन खर्च हो गए थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखिए, कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? जर्मनी, फ्रांस, रूस, इटली। तो कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? जर्मनी का था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखिए, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति कब हुई थी? ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ सोलह, ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ बीस, ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ बाईस, ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठारह में। तो दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति हुई थी ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठारह में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखिए, राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? चौदह, सोलह, बारह, तेरह। तो दोस्तों राष्ट्रपति जो होता है राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकता है और वो अलग-अलग क्षेत्रों से मनोनीत करता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स देखिए, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? संसद की दोनों सदनों के संयुक्त बैठक द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, लोकसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का अध्यक्ष। तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा लोकसभा का अध्यक्ष। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखिए, लोकसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवार की आयु कितने वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए? अट्ठारह, इक्कीस, चौबीस और पच्चीस। तो दोस्तों लोकसभा की सदस्यता के लिए जो उम्मीदवार है उसकी आयु पच्चीस वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखिए, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद, राष्ट्रपति, संसद। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति जो करता है वो करता है राष्ट्रपति। अब यहाँ पर देखिए, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ पर स्थित है? बहराइच, फतेहपुर सीकरी, जौनपुर और अजमेर। तो दोस्तों शेख सलीम चिश्ती का जो मकबरा है वो फतेहपुर सीकरी में स्थित है और इन्हीं शेख सलीम चिश्ती जो सूफी संत थे, इन्हीं के आशीर्वाद से ही अकबर को सलीम पैदा होता है, जो सलीम जो कि बाद में जहांगीर के नाम से जाना जाता है। तो जोधा अकबर आप लोगों ने देखा होगा, तो उसमें जो सलीम था वो अकबर उनकी दरगाह पर जाता है और उन्हीं के ही आशीर्वाद से सलीम पैदा होता है जोधा के गर्भ से। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ? प्राग, लंदन, जिनेवा, रूस। तो दोस्तों ये है जिनेवा में, विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय जिनेवा में। अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन हम देखेंगे, धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया? तो हंगरी, इटली, ऑस्ट्रिया, जर्मनी। दोस्तों ध्रुवी राष्ट्रों का जो नेतृत्व किया था वो किया था जर्मनी ने। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? सोलह सौ छाछठ से सड़सठ, तिरासी से चौरासी, बहत्तर से तिहत्तर, सत्तावन से अट्ठावन। तो उन्नीस सौ छाछठ से सड़सठ, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ छाछठ से सड़सठ, यानी कि भारत में हरित क्रांति की शुरुआत उन्नीस सौ छाछठ से सड़सठ के बीच में हो गई थी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री देखिए, विश्व का सबसे प्राचीन देश कौन सा? नेपाल, चीन, ब्रिटेन और भारत। तो विश्व का सबसे प्राचीन देश जो है वो है हमारा देश भारत। सेवेंटी फोर देखिए, कपास का रेशा पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तने से, जड़ से, फल से और पत्तों से। तो दोस्तों कपास का जो रेशा है वो प्राप्त होता है फल से। सेवेंटी फाइव देखिए, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम की सीमा किस देश को छूती है? चीन, भूटान, नेपाल, म्यांमार। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है, उत्तराखंड आ रहा है, उत्तर प्रदेश भी आ रहा है, बिहार भी आ रहा है, पश्चिम बंगाल भी आ रहा है, तो ये आपका हो जाएगा Nepal. Question number seventy six देखेंगे, ना उड़ पाने वाली एकमात्र पंछी अंटार्कटिका में पाई जाती है? पेंगुइन, पेट्रल, अल्बाट्रोस, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा पेंगुइन, अंटार्कटिका में पाई जाने वाली है तो ये पेंगुइन हो जाएगी। सेवेंटी सेवन देखिए, पृथ्वी की ऊपरी सतह को कहते हैं जल संपदा, वन संपदा, मृदा संपदा, वायु संपदा। पृथ्वी की ऊपरी सतह को क्या कहते हैं? मृदा संपदा कहते हैं। सेवेंटी एट देखिए, मराठों के आक्रमण से पूर्व पंजाब पर किसका शासन था? मोहम्मद शाह, साइरस्ता खां, नादिर खां और अहमद शाह अब्दाली। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अहमद शाह अब्दाली। सेवेंटी नाइन देखिए, विदेशी कंपनियों के व्यापारिक केंद्रों को कहते हैं बंगाल, कोठी, हवेली और दुकान। तो विदेशी कंपनियों के व्यापारिक केंद्रों को क्या कहा जाता था? वो कहा जाता था कोठी।
तो व्यापारिक कंपनियों ने अपनी कोठी बना रखी थी, इस तरह से आपने पढ़ा होगा। एट्टी देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज है? अभ्रक, जिप्सम, तांबा, हीरा। तो दोस्तों यहाँ पर धात्विक खनिज की बात हो रही है तो ये तांबा धातु है। क्वेश्चन नंबर एट्टी वन देखिए, हरित क्रांति विशेष रूप से संबंधित है कृषि उत्पादन, पशुपालन, कृषि उत्पादन में वृद्धि से कृषि उत्पादन के व्यापार से। तो दोस्तों यहाँ पर जो सही आंसर होगा, हरित क्रांति की बात यहाँ पे हो रही है तो ये कृषि उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है। और जब से हरित क्रांति आई तब से अब खाद्यान्न की पूर्ति ज़्यादा ही हो जाती है, कम नहीं होती, यानी कि अब हमारे देश से बहुत ही ज़्यादा निर्यात होता है खाद्यान्न। क्वेश्चन नंबर एटी टू देखिए, केंद्र सूची का विषय नहीं है, डाक एवं तार, बैंक, सिंचाई, रक्षा। तो केंद्र सूची का विषय नहीं है तो ये है सिंचाई, यानी कि डाक, तार, बैंक और रक्षा, ये सब केंद्र सूची के विषय हैं। 83 देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया, उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप पूछ रहा है, सबसे बड़ा तो हमें पता है एशिया महाद्वीप है, फिर दूसरा कौन सा है? दूसरा है अफ्रीका। अब यहाँ पर हम देखेंगे 84 उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना आगरा, झांसी, मथुरा, लखनऊ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मथुरा जो है वो तेल शोधक कारखाना, और इसी की वजह से ही जो तेल शोधक कारखाने की वजह से ही जो आगरा में ताजमहल है उसका कलर जो है वो स्टोन जो है वो पीला पड़ रहा है, क्योंकि दोस्तों तेल रिफाइनरी की वजह से वहाँ पे प्रदूषण ज़्यादा हो रहा और प्रदूषण की वजह से जो बारिश हो रही है उसमें उसमें अम्लीय वर्षा हो रही है, जिसकी वजह से ही उसका जो कलर है वो पीला हो रहा है। अब एट्टी फाइव हम देखेंगे भारत की संघ कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख है लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। तो यहाँ पर दोस्तों सही हो जाएगा राष्ट्रपति। भारत की संघीय कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख राष्ट्रपति है। एटी सिक्स देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 से एक अप्रैल 1945, एक अप्रैल 1955, एक अप्रैल 1965। तो दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा एक अप्रैल 1935 में भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी। 87 देखिए, भारत में प्रमुख चावल उत्पादक प्रदेश हैं झारखंड, राजस्थान, केरल, पश्चिम बंगाल। तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा पश्चिम बंगाल प्रमुख चावल उत्पादक प्रदेश माना जाता है। 88 देखिए, बाबरनामा बाबर द्वारा लिखित एक महाकाव्य कविताओं का संग, संग्रह है, संकलन है और आत्मकथा धार्मिक पुस्तक है। दोस्तों बाबरनामा बाबर के द्वारा रचित उसकी अपनी आत्मकथा है, उसकी ऑटोबायोग्राफी है।
क्वेश्चन नंबर एट्टी नाइन देखिए, मैंने एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान का साम्राज्य लगभग खो दिया, यह कथन किसका था? यह शब्द शेरशाह ने कहे थे। कब कहे थे? हुमायूं से चौसा के युद्ध में, मालदेव से युद्ध करने में, राज सिंह से की विजय के बाद, कन्नौज का युद्ध जीतने के बाद। तो दोस्तों यहाँ पर ये किसने ये कहे थे? शेरशाह ने कहे थे, लेकिन किस युद्ध में कहे थे, किस कब कहे थे, इसके बारे में पूछ रहा है। तो दोस्तों ये कहा था मालदेव से युद्ध करने के बाद। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इबादत खाना, इबादत खाना का निर्माण कराया था अकबर ने, औरंगजेब ने, अलाउद्दीन खिलजी ने और फिरोज तुगलक ने। दोस्तों इबादत खाने का निर्माण कराया था अकबर ने। क्वेश्चन नंबर 91 देखेंगे हम लोग। मराठों का सर्वाधिक उत्थान हुआ था संभाजी के काल में, शिवाजी के काल में, साहू जी के काल में, शाहजी के काल में। तो दोस्तों मराठों का सर्वाधिक उत्थान हुआ था शिवाजी के काल में। और शिवाजी की जो युद्ध नीति थी छापामार और चौथ स्वदेशमुखी कर, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अष्टछाप। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू देखिए, विलय नीति का संबंध है नाना साहब से, डलहौजी से, टीपू सुल्तान से, हैदर अली से। तो विलय नीति का संबंध किससे है? विलय नीति वही डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से और राज्य हड़प करने का सिद्धांत, ये सब इसको कहते हैं। तो ये डलहौजी से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री देखिए, संसद से तात्पर्य है लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति, लोकसभा तथा राज्यसभा। तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर देखिए, भारत के राष्ट्रपति को कौन सा अधिकार नहीं है? संकटाकालीन स्थिति की घोषणा करना, विदेशों में राजदूतों की नियुक्ति पदच्युत करना और संसद को भंग करना तथा नए चुनाव के लिए आदेश देना, लोकसभा के सदस्यों की नियुक्ति व पदच्युत करना। तो दोस्तों यहाँ पर कौन सा अधिकार नहीं है पूछ रहा है, तो लोकसभा के सदस्यों की नियुक्ति और पदच्युत पदच्युत करना। तो ये द ऑप्शन जो है ये राष्ट्रपति को ये अधिकार नहीं है, यानी कि लोकसभा के सदस्यों की नियुक्ति और उन्हें उनके पद से हटाना। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव देखिए, भारत का प्रथम नागरिक होता है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष। तो दोस्तों राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक होता है। नाइन्टी सिक्स देखिए, सर्दियों में अंटार्कटिका में अंधेरा रहता है छः घंटे, बारह घंटे, चौबीस घंटे, अड़तालीस घंटे। दोस्तों सर्दियों में अंटार्कटिका में अंधेरा रहता है चौबीस घंटे। नाइन्टी सेवन देखिए, अबीर गुलाल में उड़ता हुआ हल्का रंग पदार्थ है, गेरू, चांदी, अभ्रक, बर्फ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अबीर गुलाल में जो उड़ता हुआ हल्का रंगीन पदार्थ दिखता है वो क्या होता है? वो अभ्रक होता है।
नाइन्टी एट देखिए, कर्नाटक में कैगा में स्थित है। विद्युत उत्पादन, परमाणु ऊर्जा उत्पादन, रेलवे इंजन और एल्यूमिनियम उत्पादन। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर कैगा कर्नाटक, इस तरह से मैंने आपको याद कराया था डिटेल स्टडी वाले वीडियो में, जो कि एक परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र है। कैगा कर्नाटक परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन देखिए, भारत में डाक प्रणाली प्रारंभ हुई थी सन सत्रह सौ छाछठ में, सत्रह अठारह सौ छाछठ में, अठारह सौ उनहत्तर में और उन्नीस सौ सत्तावन में। दोस्तों यहाँ पर जो सही आंसर होगा अठारह सौ छाछठ में भारत में डाक प्रणाली प्रारंभ हुई थी। इंटरनेट पर प्रयोग किए जाने वाले डब्ल्यू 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 का विस्तारित रूप है। यहाँ पर देखिए window wed Windows, wide web Windows, well will well, world wide web और वर्ल्ड विथ वाइट। तो दोस्तों यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो वर्ल्ड वाइड वेब होता है डब्ल्यू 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 का मतलब इंटरनेट में। तो ये world wide web. Question number one hundred one देखिए, रेंज कहते हैं पशुओं के बाड़े को, मनुष्यों के घर को, जंगलों के पुंजों को, पर्वतों की श्रेणियों को। दोस्तों देखिए, रेंज कहते हैं पर्वतों की श्रेणी को। तो दोस्तों आज आपके ये 101 क्वेश्चन पार्ट टू का आपका बहुविकल्पीय क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करिएगा और अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।